हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी कामाय चैनल में हलवाई जैसी परफेक्ट जलेवी बनाना बहुत ही असान होता है और आज मैं इसे दूद के पैकर से बनाओंगी बहुत ही असान तरीके से बनके तयार हो जाता है तो आएए चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं कुरकुरी अब एक कप चीनी लिया है एक कर देंगे आधा कप पानीđ अभी चोटी लाइची ले और दोनों ओलाइची को खोलकर着 हैं Moses Keep ci. चोटी इलाजी डालने के बाद मैं डालूंगी एक पिंच केसर का एक पिंच केसर मैंने डाल दिया अब इस बरतन को चूले पे चड़ा देंगे चूले पे चड़ाने के बाद गैस का फ्लेम आउन करेंगे और स्टार्टिंग में फ्लेम को हाई रखेंगे इसे मिक्स कर और जैसे ही इसमें वाल आने का वेट करेंगे दीरे दीरे इसमें वाल आजाएगा जैसे ही इसमें वाल आएगा गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लोप पे कर देंगे और वेट करेंगे जब इसमें एक तर बनने वाला हो हमें एक तर की चास्नी नहीं चाहिए जस्ट जैसे ही एक तर यह बनने वाला होगा गैस का फ्लेम आफ कर देंगे तो इसे चेक करने के लिए थोड़ा सा स्पैचुला पर लेंगे चास्नी और इसे चेक करेंगे तो जस्ट यह एक तर बनने ही वाला है तो गैस का फ्लेम आफ कर देंगे हमारी चास्नी रेडी है इस साइड में रख देंगे अभी एक बरतन के ऊपर चंडना रखा है मैंने इसमें एक कप मैदा डाल देंगे और इसे अच्छी तरह चान लेंगे यह बहुत ही इंपोर्टेंट स्टेप होता है ताकि मैदे में जो भी छोटे बड़े कन हो वह चंड जाए तो मैंने यहां पर सुभ गी तो जाए बहुत सारा पानी दालेंगे तो यह कैसे स्मूथ बैटर बना के तयार करेंगे आप चाहे तो इसे स्पून से प्ध Guid Fund में मिक्स कर सकते हैं थोत है दालेंगे बहुत ही इंपोर्टेंट चीज एक चमच घी लेकिन घी जो YOUR हमारी बिल्कुल हलकी तो मैंने एक चमज घी डाल एक पिंच फुड कलर औरेंज फुड कलर मैंने टाला टोटली ऑप्शनल है डालना हलवाई बहुत हलवाई जरूर डालते हैं से बहुत बढ़ियां जलेवी में कलर आता तो आप देख सकते हैं हमारा बैटर बिल्कुल तयार हो गया है तो अभी इ यहां पर बैटर फिल करना शुरू कर दिया है जैसे बैटर फिल हो जाए जो इसका नीचे का कौर्णर का पोर्सन होता है इसे कैची की हल्प से सीजर की हैं से बिल्कुल थोड़ा सा कट करेंगे और जैसे आप उपर से प्रेस करेंगे ना बिल्कुल पर्फेक्ट जलेवी निकल के बनके तयार होगी यहां पर गैस पर मैंने पैन में अलड़ी घी गरम करने के लिए रख दिया था घी में जलेवी बहुत ही अच्छी बनती हो और धीरे धीरे इस पर मैं बैटर यह डालते जा रही हूं रौंड रौंड घुमा कर जलेवी बनाते जाना है फ्लेम को यहां पर देखिए मैंने काफी सारी जलेवी एक बर में डाल दी है अब इसमें जगा नहीं है इतना ही जलेवी को हमें फ्राइ करना है स्टार्टिंग में बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे एक से दो मिनट बाद जैसे ही जलेविया सारी उपर फ्लोट करने लगी तब इस सारी जलेवी को एक पर पलट के चेक कर लिया है फ्लेम को मैंने मीडियम ही रखा आप देख सकते जलेवी का कलर काफी हद तक चेंज हो गया है एक और फिर से मैं इसे पलट रही हूं ते यहां पर देख सकते हैं कि हमारी जलेवी जो हू है एक alleen के पर दीयार है वह देख सकते कितछा बढ़ियां दूद के पैकष से ही जबु बन के बहुत ही असाने है और प्थ किसी घर मेंुईजली दूब में दूख के सिली बन रहा है 5 जो आ युथ की सेंगंड बहुँत है कि सिख भिख प्रस बहसे निकाल लेतेयme तो आप देख सकते हैं हमारी कुर्कुरी रसीली जिलेवी बनके तयार हो गई है इस एक अलग प्लेट मेट में ट्रे में मैं निकाल रही हूँ हुँ है कि तो यह हमारा दुसरा बैच जिलेवी का भी अल्मूस् organizing रेडिatti हो रहा है इसब ही बाहर निकाल के सुगर सिर७ं में डाल दूगी कि हमुएटली इसे सुगर सिर७ में ड़ू नहीं होथा है रसीली हलवाई श्टायल जिलेवी बनाना तो फ्रेंट्स मेरे बताये तरिके से एक वर कुरकुडू जिलेवी जरूर बनाएं आप सभी को जरूर पसंद आएगा अगली बर फिर उनलाकात होगी एक नहीं रेसिपिक के साथ